Welcome back friends, this is current affairs funda. आज दोस्तों हम बात करेंगे Reasoning की स्पेशल क्लासेस के बारे में और इन स्पेशल क्लासेस में आज हम सीखेंगे कई नए कॉन्सेप्ट। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक रेगुलर Updates जो हैं वो आते रहें। तो दोस्तों ये Module 2 है। अभी तक इससे पहले हमने IBPS की स्पेशल क्लासेस में अगर Reasoning की बात की जाए तो हमने इसका Module 1 ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है। आप इस Module 1 को हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। फाइन। तो आज की स्पेशल क्लास में हम किन किन टॉपिक्स पर फोकस करेंगे, पहली बार हम आपको बताएंगे आज अल्फाबेट्स के बारे में जो क्वेश्चंस एग्जाम्स में आपके डायरेक्टली आते हैं। तो यहाँ से 2 से 3 क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे और ब्लड रिलेशन का पूरा एक सेट डिस्कस करेंगे जिसमें पजल फॉर्मेट में आपको क्वेश्चंस पूछे गए होंगे। ओके, और उसके बाद हम डायरेक्शन एंड सेंसेस की प्रॉब्लम्स आपसे डिस्कस करेंगे। तो आज बेसिकली हमारा जो डिस्कशन है वो 3 टॉपिक्स को मिलाकर है। दोस्तों बेसिकली जो मेन मोटो है इस स्पेशल क्लास को आप तक लाने का, ये हमारा ये है कि आपके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस पहुंचते रहें। जैसे कि आपने प्रैक्टिस कर ली है और एग्जाम्स में किस तरीके से फ्लो में क्वेश्चंस आते हैं, उनको कैसे हमें शार्प अटेंड करना है, हम इस सेशन में आपको बताएंगे। ओके, तो मैं ये मान के चलता हूँ कि क्लासेस कोई भी हाई लेवल नहीं होती है। अगर आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी है तो सारे क्वेश्चंस आपको लो लेवल के लगेंगे और आपकी प्रैक्टिस बिल्कुल अच्छी नहीं है तो आपको सारे क्वेश्चंस हाई लेवल के लगेंगे। यहाँ पर क्वेश्चंस हमने सब अच्छे लेवल के रखे हुए हैं, लेकिन फिर भी आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करें और अपना सपोर्ट दिखाएं इस वीडियो के लिए। और दोस्तों कमेंट करके हमें बताएं कि आप क्या सुधार चाहते हैं हमारी तरफ से, आपका कोई स्पेशल टॉपिक हो। हाँ, एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, जैसे कि कुछ लोगों की रिक्वेस्ट है कि सर आप पजल के क्वेश्चंस अभी नहीं करा रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं पजल के क्वेश्चंस जो हैं वो 15 से 20 फरवरी के बीच, 15 से 20 सितंबर के बीच में हम इशू करेंगे। ओके, तो अभी हमारे सेट प्रिपेयर हो रहे हैं, जैसे ही सेट तैयार हो जाएंगे हम 15 से 20 फरवरी में आपके लिए हर टाइप की पजल और सीटिंग अरेंजमेंट सीक्वेंस वाइज में बताएंगे। तो देखिए प्रीलिम से पहले पहले हम बेसिक पजल्स कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम एडवांस और हाई लेवल की पजल कंप्लीट करेंगे। तो पहले हमारा मोटो यही रहेगा कि हम बेसिक पजल्स पर खूब ज़्यादा प्रैक्टिस कर लें ताकि हमारे कॉन्सेप्ट, बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाए। फाइन। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अब हम बात करेंगे अल्फाबेट के क्वेश्चंस की। देखिए अल्फाबेट के क्वेश्चंस को सॉल्व करने से पहले अल्फाबेट्स आपको बिल्कुल अच्छे से आने चाहिए, मतलब ए टू जेड तक आपको सारे के सारे अल्फाबेट जो हैं उन, ये तो सबको आते हैं लेकिन इनकी नंबरिंग पता होनी चाहिए। तो इसके लिए मैंने कुछ फंडे बताए हैं। बेसिक इजोटी है, जैसे इसमें क्या है, 5 से 10 का गैप है, 5 10 15 20 और 25। तो इस तरीके से कुछ कीवर्ड हैं जो मैंने अपनी वीडियो सेक्शन में आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, तो आप इनको माइंड में रखें। और पहली चीज़ आपको करस्पॉन्डेंस डिजिट पता होनी चाहिए, जैसे ए का 1 होता है और जेड का 26 होता है। इस तरीके से बीच में अगर टी आता है तो उसका 20 होता है। ये सारे लेटर करस्पॉन्डेंस वर्ड, लेटर को कौन से नंबर से हमने डिकोड करा है वो आपको पता होना चाहिए अल्फाबेट को बनाने के लिए। तो डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस आएंगे। आज हम बात करेंगे कुछ अच्छे क्वेश्चंस की जो हमारे हर एक एग्जाम्स में, प्रीलिम्स में तो डेफिनेटली यहाँ से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। तो आइए पहले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। इसमें कहा गया है how many such pair of letters, यहाँ पर कितने पेयर ऑफ लेटर्स हैं are there in the word, इस वर्ड में मेडिकल में, मेडिकल में कितने ऐसे लेटर ऑफ द पेयर्स हैं जो कि which has as many letters between them in the English alphabet, जो कि इंग्लिश अल्फाबेट में भी उतने ही पेयर हैं। तो देखिए अगर इस तरीके की लैंग्वेज आपको लिखी आती है तो आपको करना क्या है, आपको जस्ट आपको ए टू जेड तक केवल आपको ए बी सी डी पढ़नी होती है इन तरीके के क्वेश्चंस में। तो आइए हम इनको कैसे करते हैं। हमारा वर्ड लिखा है मेडिकल, सबसे तरीका आप देख लीजिएगा, उसके बाद खुद से प्रैक्टिस कर सकते हैं। मेडिकल, मैंने यहाँ पर मेडिकल वर्ड लिख दिया। अब मुझे क्या करना है, एम से स्टार्ट करना है और जेड तक पढ़ना है। M N O P Q R S, मतलब कि मुझे कोई नंबर फिट यहाँ नहीं बैठा। फिर हम ई पर आ जाएंगे। ई के बाद आते ही दोस्तों यहाँ पर क्या कहा गया, E F G H I J नहीं मिला। अब मैं डी पर आ जाऊंगा, डी से देखते हैं कुछ मिलता है। डी के बाद क्या आता है, ई, फिर एफ, फिर जी, फिर एच, यहाँ पर कुछ नहीं मिला। अब आई की बात करते हैं। देखिए आई के बाद आता है जे, फिर आता है के, फिर आता है एल, मतलब कि आई के बाद जो फोर्थ पोजीशन आई है यहाँ पर हमें एक पेयर मिल गया, तो हम इसको एक पेयर काउंट कर लेंगे। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? हमें गैप्स ढूंढने हैं, क्योंकि जब हम आई के बाद लिखते हैं तो क्या आता है, जे आता है, फिर के आता है, फिर एल आता है। मतलब कि आई के बाद में कोई भी दो गैप होंगे, उसके बाद एल दिया होगा। तो यहाँ पर देखिए दो गैप दिए हैं, सी और ए, उसके बाद एल दे दिया, इसका मतलब हमारा एक पेयर ये काउंट हो जाएगा। अब दोस्तों में रिवर्स भी काउंट करना होता है, फाइन। अब जब हम रिवर्स यहाँ पर काउंट करेंगे तो एल से स्टार्ट करेंगे, L M N O P Q R, कोई पेयर नहीं मिला। फिर ए से स्टार्ट करेंगे, ए से काउंट करते ही ए बी सी डी, मतलब हमें डी पर एक पेयर यहाँ पर मिल गया। ओके, ए से डी पर आते ही एक पेयर मिला। फिर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे कोई ए से पेयर मिलता है, ए बी सी डी और ई, मतलब ए से मुझे एक पेयर ई तक भी मिल गया। ओके, अब हम आगे क्या बढ़ेंगे, एफ नहीं आता है। अब सी के बाद देखते हैं, सी के बाद डी आता है, फिर ई आता है, फिर एफ, फिर जी, ये भी नहीं मिला। अब आई के बाद देखते हैं तो आई के बाद जे आता है, आई जे के एल, ये भी नहीं मिलता है। अब देखिए डी, डी के बाद में ई तुरंत आ गया, वैसे आता ही डी के बाद ई है, तो यहाँ से एक पेयर दोस्तों हमारा ये रिवर्स वाले पोर्शन पर भी मिल गया। ठीक है, अब डी ई एफ आता है, ई के बाद एफ आता है, मतलब यहाँ कोई पेयर नहीं मिलेगा। हमें टोटल कितने पेयर मिले, एक दो तीन चार, हमें टोटल यहाँ पर चार पेयर मिलते हैं। यही आपको एग्जाम्स में काउंट करना होता है। एक नंबर लाना बहुत ईजी होता है, लेकिन इस लैंग्वेज को समझना लोग काफी कंफ्यूज हो जाते हैं। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है नन, वन टू थ्री और मोर देन थ्री। तो हमारा ऑप्शन नंबर फोर क्या होगा, मोर देन थ्री पेयर। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर में हम टिक लगाएंगे कि हमारे तीन से ज्यादा पेयर बनेंगे, मतलब चार पेयर टोटल बनेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है four of the five are alike in a certain way. यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए हैं पांच, इसमें से जो चार ऑप्शंस हैं वो एक सर्टेन रूल, सर्टेन एक यहाँ पर पैटर्न फॉलो करते हैं पांच में से। तो आपको ये बताना है, और एक ग्रुप बनाते हैं अपने आप में, तो आपको बताना है which is the one that does not belong to that group. इसमें से कोई एक नंबर ऐसा है जो इस ग्रुप को बिलोंग नहीं करता है। देखिए यहाँ पर आपको बारह दिया है, फिर चौबीस दिया है, बयालीस है, अठारह है, बत्तीस है, सारे के सारे इवन नंबर्स हैं। अगर हम गैप की बात करें, यहाँ पर हमारी Reasoning काम आएगी कि हम माइंड को कितना तेज दौड़ाते हैं। देखिए बारह नंबर है, फिर यहाँ पर चौबीस है, ठीक है, और फिर यहाँ पर आपको क्या अठारह भी एक नंबर दिया हुआ है, उसके बाद में दोस्तों आपको एक नंबर बत्तीस दिया है और फिर एक नंबर दिया है क्या बयालीस। ठीक है, अब मुझे ये देखना है कि इसमें गैप कितना है, इसमें छह का गैप है, अठारह के बीच में छह का गैप है, फिर चौबीस से आठ के बीच में गैप है, चौबीस और आठ बत्तीस होता है ना, तो ये पैटर्न तो हमारा फॉलो नहीं होगा। लेकिन अब देखते हैं डिविजुअल किससे हो रहा है, ये नंबर छह से डिविजुअल हो रहा है, छह से ये डिविजुअल हो जाएगा, छह से ये नंबर भी डिविजुअल हो जाएगा, और छह से ये भी डिविजुअल होगा, बत्तीस भी छह से डिविजुअल होगा, सॉरी बत्तीस डिविजुअल नहीं होगा छह से, बयालीस हो जाएगा। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ जो थर्टी टू है वो नंबर हमारा एक कॉमन नंबर छह अगर मैंने लिया है उनसे डिविजिबल नहीं हो रहा है, तो बत्तीस जो है वो हमारा ऑड नंबर है यहाँ पर। ठीक है, तो हम कह सकते हैं all are the multiples of six except thirty two. सारे के सारे जो नंबर्स दिए हैं वो क्या है, छह के मल्टीपल हैं, लेकिन थर्टी टू नहीं है, तो हमारा ऑड क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। तो यहाँ पर हमें सोचना होता है, अपना माइंड लगाना होता है किस तरीके से क्वेश्चंस कर सकते हैं। ठीक है, वहाँ पैटर्न आपका कोई भी हो सकता है, पैटर्न से आपको घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको अपना माइंड वहां पर सेट करके रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, ये भी सारे क्वेश्चंस आपके जस्ट प्रीवियस ईयर में आए हैं और प्रीलिम्स में आपको क्वेश्चंस देखने को जरूर मिलेंगे। हम आपको यहाँ के कुछ और भी पैटर्न्स होते हैं जो हम हर बार एक सेट जो लाएंगे वो आप तक लाते रहेंगे। फाइन, यहाँ पर कहा गया है कि how many such letters in the word category. Category में ऐसे कितने जो लेटर्स ऑफ द वर्ड हैं, मतलब इसमें आपको इस वर्ड में लेटर्स बताने हैं जो कि each of which is as far away from the beginning of the word as when they are arrange in the alphabetical order. मतलब मुझे कैटेगरी को अल्फाबेटिकल ऑर्डर में जब मैं इसको अरेंज करूंगा तो उतने वहां पर मैचिंग कितने वर्ड करेंगे, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो देखिए अगर इस तरीके की लैंग्वेज आपके एग्जाम्स में यूज होती है तो हमें करना वहां पर क्या है, पहले हम कैटेगरी को लिख देंगे। यहाँ पर लिखा है C A T E G O R Y, ये हमारा कैटेगरी हो गया। अब मुझे क्या करना है, इस कैटेगरी को ही अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखना है। पहले हमारा सी आएगा, सॉरी पहले हमारा क्या आएगा, ए आएगा। सबसे पहला अल्फाबेट अगर मैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखूंगा तो पहले ए आ जाएगा, उसके बाद क्या आएगा दोस्तों, फिर सी आ जाएगा, फिर क्या आएगा, ई आएगा, और उसके बाद हमारा आएगा जी।
फिर आएगा ओ, फिर आएगा हमारा क्या आर, फिर आएगा टी, फिर आएगा बाई। अब आपको ये देखना है कितने आपके अरेंज हैं, मैच हो रहे हैं आपस में। तो देखो केवल आपका एक पेयर, ये बाई वाला पेयर है ना, ये अपनी पोजीशन पर चेंज नहीं हुआ, ये कांस्टेंट रहा। लेकिन R T, O R, G O, E G, T E, A C और सी ए, ये जो बचे हुए जितने पेयर हैं ये सारे के सारे आपस में कोई भी मैच नहीं कर रहा है इसमें, लेकिन हमें क्या कर रहा है, केवल बाई मैच कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से मैं क्या कह सकता हूँ, केवल बाई है, उसने अपनी पोजीशन जो है वो मेंटेन की है। तो आपको ऑप्शंस दिए होंगे वन टू थ्री फोर, तो आपको केवल चूज क्या करना है, वन ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि आपका केवल एक ही लेटर तो मैच कर रहा है यहाँ पर, तो आपको केवल वन चूज करना है। नेक्स्ट दोस्तों अब हम बात करेंगे ब्लड रिलेशन की पजल वाली फॉर्मेट में क्वेश्चंस की। तो देखिए पजल की फॉर्मेट में क्या है, एक सेट ऑफ इंफॉर्मेशन दी होगी और उसके ऊपर आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे होंगे। तो ये हमने पजल्स में क्वेश्चंस भी कराए थे आपको, लेकिन यहाँ पर हम आपके लिए एक सेट लेके आए हैं जिसमें आपको क्वेश्चंस यहाँ पर बताना है। ओके, तो पजल्स में हम आपको एक चीज बताना चाहेंगे, हम ट्री के बिहाफ पर सॉल्व करेंगे और ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड यूज करेंगे, मतलब कि हम ऑप्शन को एलिमिनेट करने का जो हमारा बेसिक फंडामेंटल मेथड है हम उसको फॉलो करेंगे, ऑप्शंस को एलिमिनेट कर देंगे। मेल को हम लोग किससे दिखाएंगे, प्लस से दिखाएंगे, और फीमेल को किससे दिखाएंगे, माइनस से दिखाएंगे, ठीक है। बाकी जो भी होगा वो हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं। क्वेश्चंस हमें कुछ इस कोडिंग फॉर्मेट में दिया हुआ है, कोडिंग फॉर्मेट का ये ब्लड रिलेशन का कॉन्सेप्ट है। इसमें कहा गया कि following questions are based on the basic information, जो यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी है इसके ऊपर आधारित ये क्वेश्चंस है। क्वेश्चन नंबर फोर ये यहाँ से स्टार्ट होगा। पहले मुझे इंफॉर्मेशन को डिकोड करना है। इसमें कहा गया है कि P मल्टीप्लाई Q, इसका मतलब है P is the mother of Q। फिर कहा गया है कि P divide by Q, इसका मतलब क्या है, P is the sister of Q। फिर कहा गया है कि P plus Q, जहां कहीं पर प्लस का सिंबल यूज होगा तब हम क्या लिखेंगे, P is the brother of Q। फिर कहा गया है कि P minus Q, जहां पर माइनस यूज होगा वहां पर हम क्या करेंगे, P is the father of Q। ये दोस्तों कभी कभी आपको स्लैश लगा दिखता है, नहीं तो आपको यहाँ पर ये वाला सिंबल भी दिखता है, तो या ये सिंबल यूज होगा या ये, दोनों सेम है, फाइन, कंफ्यूज मत होइएगा। तो यहाँ पर कहा गया है कि जो इंफॉर्मेशन के बाद हमें रिलेशन निकालना है। इसमें कहा गया है कि which of the following means K is the son of R। इसमें आपको बताना है कि कौन सा रिलेशन यहाँ पर बनेगा जिसमें के जो है वो बेटा हो जाएगा किसका, आर का। तो आर यहाँ पर कोई है, आर का जेंडर तो मुझे पता नहीं है, लेकिन के बेटा हो जाएगा, के कौन हो जाएगा, सन हो जाएगा किसका, आर का। तो आर कौन हो जाएंगे, इसके पापा या मम्मी कोई एक होगा। तो के का मुझे जेंडर पता चल रहा है, के का जेंडर क्या है, मेल है यहाँ से, फाइन। तो के का जब दोस्तों आपको जेंडर यहाँ पर पता चल गया है के मेल है, तो अब हम अपने ऑप्शंस में देखते हैं। इसमें कहा गया आर क्रॉस के, ठीक है, क्रॉस का मतलब क्या है, is the mother of Q, P is the mother of Q। तो यहां से मैं कह सकता हूं R is the mother of K, लेकिन मुझे के का जेंडर नहीं पता चल रहा है तो मैं इस ऑप्शन को एलिमिनेट कर दूंगा। सेकंड में कहा है आर माइनस के, मतलब आर माइनस के, तो आर माइनस के का मतलब क्या है दोस्तों, माइनस का मतलब कहता है father of Q, P is the father of Q। अगर पी माइनस क्यू लिखा है तो आर माइनस क्यू में क्या हो जाएगा, R is the father of K, ठीक है, आर जो है के के पापा होंगे, लेकिन फिर भी के का जेंडर नहीं पता है, तो ये भी ऑप्शन हमारा एलिमिनेट हो गया। अब हम इसकी बात करते हैं, इसमें के प्लस टी लिखा है, प्लस का सिंबल क्या दिखाता है, ब्रदर दिखाता है, तो यहां से मैं कह सकता हूं K is the brother of T, K जो है वो टी का भाई होगा, तो ये ऑप्शन हमारा हो सकता है। आइए सबसे पहले हम इसी ऑप्शन को चेक कर लेते हैं, थर्ड नंबर को। तो थर्ड में कहा गया है के प्लस टी, थर्ड और फोर्थ की अगर हम बात की जाए, फोर्थ को देख लो कि आपका फोर्थ चेक करना है नहीं करना है। R minus J divide by K, तो J divide by K, divide का मतलब क्या है, is the sister of, sister है डिवाइड का मतलब, तो जे क्या है, सिस्टर है के की, और K plus M, K plus का मतलब क्या दिखाता है, इज द ब्रदर ऑफ, मतलब ये भी हमारा हो सकता है। थ्री और फोर को हमें चेक करना है, तो पहले हम थ्री को चेक करते हैं। थ्री में दोस्तों कहा गया है K is the brother of T, तो यहां पर मैं बना लूंगा के जो है ब्रदर हो जाएगा किसका, टी का। फिर कहा गया है T cross R, T cross R में क्रॉस का क्या मतलब होता है, क्रॉस का मतलब होता है mother, T is the mother, किसकी मदर है, T is the mother of R, R की मम्मी हो जाएंगी। अब मुझे निकालना क्या था, आर जो के जो है वो सन है आर का, लेकिन यहाँ क्या उल्टा हो गया, यहाँ के तो हो गए पापा या मम्मी किसके, आर के, मतलब आर का कोई ना कोई रिलेशन क्या किसके साथ हो जाएगा, के के साथ हो जाएगा, ठीक है। सॉरी ये पापा मम्मी तो नहीं होंगे, लेकिन ये श्योर है कि के जो है इनका सन नहीं हो सकता आर का, क्योंकि इसके लिए मुझे जनरेशन ऊपर आनी पड़ेगी, क्योंकि टी का बेटा है यहाँ पर आर, ठीक है, ये दिखाई दे रहा है क्योंकि ये जनरेशन नीचे आ रही है, और ये दोनों आपस में कोई इनके बीच में ब्रदर का रिलेशन है, ठीक है, तो यहां से हमारा काम नहीं चल पाएगा। फिर हमें क्या करना है, इसको भी एलिमिनेट करना होगा क्योंकि ये उल्टा बन रहा है। अब हम फोर्थ की बात करेंगे दोस्तों, फोर्थ को जब हम चेक करेंगे तो आइए इसके लिए मुझे थोड़ा डायग्राम इसको चेंज कर दे रहा हूँ। हाँ, फोर्थ की बात करते हैं। फोर्थ में कहा R minus J divide by K plus M, तो माइनस का मतलब है फादर, आर माइनस जे मतलब R is the father of किसका, जे का फादर हो गया, आर जो है जे का फादर हो गया, तो आर का जेंडर मेल हो गया। अब फिर कहा गया J divide by K, divide का मतलब है सिस्टर, तो J is the sister of K, तो जे कौन हो जाएगी, सिस्टर हो जाएगी किसकी, के की सिस्टर हो गई। फिर बाद में क्या कहा, के प्लस एम, प्लस क्या दिखाता है, ब्रदर, तो के हो जाएगा भाई हो जाएगा किसका, एम का, यहाँ पर भाई हो जाएगा। ओके, तो अब यहां से हमें क्या निकालना था, आर के जो है क्या है, बेटा है आर का। तो देखिए अब आपस में अगर ये दोनों भाई बहन है, तीनों भाई बहन आपस में है, और इसके जो पापा होंगे वही के के पापा होंगे, तो यहां से मैं कह सकता हूं के क्या है, सन है। आपको केवल के को बताना है, के जो है सन होगा किसका, आर का, ठीक है, ये हमें निकालना है। तो हमें किस ऑप्शन से मिल गया, ऑप्शन नंबर फोर्थ से। ओके, तो कभी भी ये क्वेश्चंस करने आप ब्लड रिलेशन बनाइए। देखिए दोस्तों यहाँ तो मैंने एक दो तीन ट्रायल करे, उसके बाद मुझे चौथा ऑप्शन मिलता है, लेकिन आप एग्जाम्स में ये गलती मत करना। आप क्या करना, पहला ऑप्शन चेक करना, फिर आप लास्ट ऑप्शन चेक करना चौथे नंबर का, ठीक है, नन ऑफ दीज को छोड़ देना, फिर सेकंड फिर थर्ड, इस तरीके से करना। कभी कभी क्या होता है आपको पहला नहीं मिलता, नीचे से फर्स्ट सेकंड अटेम्प्ट में मिल जाता है। तो प्रोबेबिलिटी हमारी ये रहनी चाहिए कि हम जल्दी से जल्दी अपने क्वेश्चंस के सोल्यूशन को ढूंढ लें, तो इसमें हमारा टाइम बच जाएगा। तो आप क्या करना, जब कभी भी पहला ऑप्शन चेक करना, लास्ट का चेक करना, फिर सेकंड फिर थर्ड। कभी आपकी किस्मत खराब होगी तभी आपका थर्ड ऑप्शन रहेगा, क्योंकि आप उसको सर लास्ट में चेक करेंगे। फाइन। अब हम बात करते हैं नंबर फिफ्थ क्वेश्चन की ओर। फिफ्थ क्वेश्चन में जैसा कहा गया है कि पी क्रॉस क्यू, ये सेम क्वेश्चन है, लेकिन हमें यहाँ पर रिलेशन क्या निकालना है, M is the paternal uncle of T, मतलब एम जो है वो पैटर्नल अंकल होंगे। अंकल तो है लेकिन किस टाइप के, पैटर्नल अंकल। तो देखिए पैटर्नल अंकल का मतलब होता है कि वो रिलेशन जो पिताजी के साथ बनते हैं, किसके, टी के पैटर्नल अंकल है एम। तो देखिए टी ये है और टी का फादर होंगे, फादर ये होंगे, और टी के फादर के जो भाई हैं, फादर के जो भाई होंगे वो कौन है, एम है। तभी तो मैं क्या कह सकता हूं, टी जो है पैटर्नल अंकल हो जाएंगे, एम जो है वो पैटर्नल अंकल है किसका, टी का, यहां से, ठीक है। यही रिलेशन मुझे यहां पर स्टेब्लिश करना है। तो जब ये पैटर्नल अंकल होंगे, अंकल वर्ड लग गया, इसका मतलब इनका जेंडर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, मतलब मेल होगा। तो अब मुझे एम को पिक करना है यहाँ पर। अब आइए हम बात करते हैं इस क्वेश्चंस की। तो इसमें पहले ऑप्शंस की बात करते हैं, M plus J minus T. तो देखिए एम प्लस जे, प्लस का मतलब क्या है दोस्तों, प्लस का मतलब ब्रदर है, M plus J minus T मतलब M is the brother of J, और जे माइनस टी मतलब J is the father of T, ये रिलेशन बनेगा। सेकंड में कहा गया है कि एम प्लस जे, यहाँ पर फिर प्लस दिया है, मतलब कि एम प्लस जे, तो ये भी हमारा हो सकता है, पहला भी हो सकता है, दूसरा भी हो सकता है। तीसरे में एम डिवाइड दिया है, डिवाइड का मतलब क्या है, सिस्टर है। तीसरा तो ऐसे ही मैं कह दूंगा नहीं होगा, क्योंकि एम का जेंडर मेल है और फीमेल तो नहीं हो सकता। लास्ट में एम प्लस जे है, मतलब ये भी हमारा हो सकता है। अब मुझे करना क्या है, पहली चीज, पहली चीज दोस्तों इन तीन ऑप्शंस को आपको चेक करना है, फर्स्ट सेकंड थर्ड को। पहले में कहा गया है कि m plus J minus T, तो एम प्लस जे से हमारा क्या बनेगा, एम इज द, देखिए ऑप्शंस एलिमिनेट कैसे यहां पर करने हैं, क्योंकि ऑप्शन यहां पर आपको तीन कॉमन मिल गए ना, पहला, दूसरा और चौथा। तो मैं आपको एक चीज बता दूं, जब कभी भी इस तरीके के क्वेश्चन है इसमें दो जनरेशन यूज होंगी, पहली जनरेशन ये है और सेकंड जनरेशन ये है। फाइन, जनरेशन गैप जो है वो दो का है। यहां पर क्या कहा गया है, m plus J minus two, यहां पर दो का जनरेशन गैप है, क्योंकि j minus T, J minus का मतलब फादर है, तो जब यहां पर इनकी दो की बात होगी और m प्लस जे की बात होगी तो यहां पर दो का जनरेशन गैप है। ओके, यहां पर देखो सेकंड में क्या लिखा है, m plus J cross T, m plus J का मतलब है m is the brother of J, और जे क्रॉस टी का मतलब क्या है, जे इज द मदर। अब यहाँ पर जे जब फीमेल हो जाएगी तब तो हमारा वैसे रिलेशन नहीं बनेगा, क्योंकि यहाँ पर मैटरनल पैटर्नल की बात हो रही है। पैटर्नल का रिलेशन कब बनता है, जब पापा के साथ रिलेशन होता है। लेकिन क्रॉस क्या दिखाता है, क्रॉस दिखाता है ये मदर को। तो ये वाला ऑप्शन हमारा इस तरीके से एलिमिनेट हो गया, ठीक है। तीसरे की बात करी जाए, M plus J plus T, ये तीनों एक ही लेवल के हैं, मतलब प्लस का मतलब क्या है, ब्रदर है, एम ब्रदर है जे का, जे ब्रदर है टी का, तो यहाँ से कभी भी दो जनरेशन गैप तो नहीं बन पाएंगी, इसलिए ये भी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया है। अब बचा क्या हमारा पहला ऑप्शन, इसको ड्रॉ कर लेते हैं। एम प्लस जे का मतलब हुआ M is the brother of J, तो एम ब्रदर हो जाएगा किसका, जे का। फिर जे माइनस टी में क्या है, J is the father of Q, J father हो जाएगा किसका, क्यू का, sorry J is the father of T, यहां पर टी दिया है ना, तो टी का फादर हो जाएगा। तो अब देखो टी के फादर कौन है, जे, और इन फादर का भाई है एम, तो एम कौन हो जाएगा यहां से, अंकल हो जाएगा। कौन सा अंकल होगा, पैटर्नल अंकल होगा, क्योंकि ये रिलेशन जो है पापा के साथ लाई कर रहा है यहां पर। फाइन, तो हमारा ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट आंसर है। ओके, ये सारी जो प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करेगा। टू थ्री फोर जो ऑप्शंस को मैंने एलिमिनेट करा है, ये आपके कॉन्सेप्ट और आपकी प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपने कितनी प्रैक्टिस की है यहाँ पर। तो देखिए अगर आपके बेसिक फंडे बहुत ज़्यादा क्लियर हैं तो आप ब्लड रिलेशन में कोई भी कॉन्सेप्ट क्वेश्चन बना सकते हैं। अब हम दोस्तों बात करेंगे डायरेक्शन एंड सेंस की, और ये क्वेश्चन हमारे हाई लेवल से होंगे, मतलब इसमें आपको थोड़ा सा माइंड लगाना होगा। अगर जो बिगनर बंदे हैं और वो इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं उनको पहले रिकमेंड यही करूंगा कि हमने लगभग डायरेक्शन एंड सेंस के ऊपर पांच से छह कंप्लीट वीडियो बनाई है और उसमें हमने सारे कॉन्सेप्ट कवर किए हैं। पहले आप प्लेलिस्ट में जाके उन कॉन्सेप्ट को देख लो, फिर आप ये क्वेश्चंस बनाओगे तो आपको अच्छे से समझ में आएंगे। फाइन, अब दोस्तों क्वेश्चंस में कहा गया है, पहले क्वेश्चंस को करने से पहले डायरेक्शन एक बार समझ लेते हैं। जो हमारा ये नॉर्थ पोल होता है, ये साउथ होता है, और ये ईस्ट होता है, और ये वेस्ट होता है। अब जैसा क्वेश्चन में कहा है वैसा ही यहाँ पर हम ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर कहा गया है कि Ram walk four metre to the south, Ram जो है चार मीटर जाता है साउथ में, तो यहां कहीं पर मैंने राम को मान लिया, राम कहीं यहां पर इस पॉइंट पर है। अब राम क्या कर रहा है, साउथ में जा रहा है, कितने मीटर, चार मीटर। तो दोस्तों हम इसको साउथ में भेज देंगे। साउथ किधर होगा, नीचे की तरफ होगा, तो साउथ इधर हो गया। थोड़ा सा मैं बड़ा डायग्राम बनाना चाहूंगा यहाँ पर, एक सेकेंड, या मैंने राम को कहीं इस पॉइंट पर मान लिया और राम चार मीटर साउथ की तरफ जाता है, तो चार मीटर मैंने साउथ की तरफ भेज दिया। अब वो इस पॉइंट पर पहुंच गया, ठीक है। अब इस पॉइंट पर पहुंचने के बाद में दोस्तों देन टर्न लेफ्ट, उसने क्या लिया, लेफ्ट टर्न ले लिया। तब जब वो इस पॉइंट पर है और उसका फेस किधर है, साउथ की साइड में है, तो जब वो दोस्तों लेफ्ट टर्न लेगा तो वो किधर जाएगा, इधर के लिए जाएगा। तो लेफ्ट टर्न लेने के बाद कितना वो चलता है, वो बेसिकली छह मीटर जाता है। तो यहां जाके वो छह मीटर चला और इस पॉइंट पर पहुंच गया। अब इस पॉइंट पर पहुंचने के बाद में उसने फिर से एक टर्न लिया, राइट टर्न, मतलब वो इस डायरेक्शन में जा रहा है ईस्ट की तरफ, और राइट टर्न लेके फोर किलोमीटर जाता है। तो राइट टर्न उसका इधर आएगा, फिर से वो फोर मीटर यहाँ पर आ गया।
फोर मीटर चलने के बाद में कहाँ पहुंच गया, इस पॉइंट पर पहुंच गया। सपोज करिए वो उसने यात्रा ए से स्टार्ट की थी और बी पॉइंट पर पहुंच गया। अब आपको बताना है कि how far is from the starting point, मतलब ए से बी आपको कैलकुलेट करना है। ए बी की डिस्टेंस जो है वो आपको यहाँ पर कैलकुलेट करनी है, ए बी। ओके, तो देखिए ये करनी डायगोनल निकालनी है। डायगोनल निकालने के लिए हमें क्या यूज करना है, पाइथागोरस थ्योरम यूज करनी है। तो पहले मैं आपको बता दूं, आप यहाँ से लेकर यहाँ तक एक लाइन खींच लें, तो अगर ये इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक चार है तो ये कितना हो जाएगा, ये भी चार हो जाएगा। और इसी तरीके से यहाँ से एक लाइन खींच लें तो देखिए इस पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक, मतलब ये कितनी है, छः मीटर डिस्टेंस है, तो ये भी छः मीटर हो जाएगी। ओके, ये हमारा लॉजिकल है। अब हमें क्या करना है, ए से लेकर बी तक डिस्टेंस निकालनी है, मतलब हमें क्या कैलकुलेट करना है, ए बी को कैलकुलेट करना है। अब ये हमारा राइट एंगल बन गया। राइट एंगल कैसे बन गया, इस वाली डिस्टेंस को अगर मैं मेजर करूंगा तो चार और चार कितनी हो जाएगी, आठ। अब ए से इस पॉइंट को आप सी बना लो, एज्यूम कर लो, तो ए सी कितनी हो गई हमारी, आठ हो गई, और सी से लेकर बी तक कितनी है, छः मीटर है। आपको ए बी निकालना है। ओके, तो ए बी क्या है हमारा, हाइपोटेनियस है। अब मुझे दो साइड दी है, हाइपोटेनियस निकालना है, और ये एंगल कितना है, नाइन्टी डिग्री है यहाँ पर। तो मैं आसानी से कह सकता हूँ कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें राइट एंगल ट्रायंगल की हेल्प करनी पड़ेगी, लेनी पड़ेगी। और यहाँ पर जो हाइपोटेनियस मतलब जो कर्ण होता है, कर्ण का स्क्वायर क्या होता है, पाइथागोरस थ्योरम कहती है कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, मतलब बीसी का स्क्वायर प्लस एसी का स्क्वायर बराबर किसका होगा, एबी का स्क्वायर। तो यहाँ से मैं एबी के स्क्वायर के बराबर में किसको रखूंगा, AC square plus BC square. तो यहाँ से एसी कितना है, एसी हमारा आठ स्क्वायर कितना हो जाएगा, चौसठ, और बीसी कितना हो जाएगा, बीसी हमारा छः है, छः इंटू छः कितना हुआ, छत्तीस, छत्तीस और चौसठ कितना हुआ, ये हो गया पूरा हंड्रेड। तो ए बी स्क्वायर की वैल्यू ये है, तो ए बी की वैल्यू यहाँ से कितना हो जाएगा, इसके ऊपर अंडर रूट लगाओगे और जैसे ही अंडर रूट लगाओगे तो अंडर रूट हंड्रेड होगा, वो कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा बाहर। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ ए बी की वैल्यू कितनी आ गई, टेन। ये हमारा आंसर हो गया। ओके, इस तरीके से ये हमें फॉलो करना है। कभी भी डायगोनल में आप डायरेक्ट मत उसको अंदाजे से मत लगा देना। ओके, अगर आपके ऑप्शंस बहुत ऑड होंगे, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, इस तरीके से ऑप्शंस होंगे तब आप थोड़े कंफ्यूज हो जाएंगे। अगर काफ़ी दूर दूर ऑप्शंस दिए हैं दस, बीस, तीस, चालीस, तो आप इसको हिडन टेल मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं। ओके, क्योंकि आपको पता है कि तीस तो होगी नहीं, चालीस होगी नहीं, बीस भी नहीं होगी, होगी तो दस होगी, दस वाला ऑप्शन मैच कर जाएगा। लेकिन हमारा बेसिक फंडा क्या है कि हमें पहले पाइथागोरस से उसको ही सॉल्व करना है। प्रैक्टिस अगर आपकी बहुत फास्ट होगी तो आप आसानी से क्वेश्चंस बना सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों आज के सेट में। इसमें कहा गया है कि Ram is the best of Shyam. ये जनरली क्वेश्चंस प्रीलिम्स में तो आ सकता है। ओके, इसमें कहा गया है कि राम जो है वो श्याम बेस्ट है, किसके, श्याम के। Ram is the best of Shyam, Shyam के बेस्ट में राम है। तो आप कहीं पर भी श्याम को बना लो, डायग्राम हमारा वही रहेगा, ये नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल और ये ईस्ट और ये वेस्ट। श्याम को मैंने कहीं पर बना लिया, सपोज करा मैंने श्याम को यहाँ पर बना लिया, ये है हमारे श्याम जी। अब इसमें कहा गया कि राम जो है वेस्ट में है श्याम के। अब श्याम अगर यहाँ पर है तो श्याम का वेस्ट किधर होगा? अब श्याम इस सेंटर पॉइंट से कंपेयर करा करो कभी भी किसी ऑब्जेक्ट को, तो इस ऑब्जेक्ट को मानो ये सेंटर पॉइंट में इसका बेस्ट इधर होगा ना, तो मैं वेस्ट की तरफ गया और यहाँ पर मुझे कौन मिल गया? राम। राम यहाँ पर आ गए। अब फिर कहा गया कि हरि जो है वो साउथ में है राम के। अब राम के साउथ में, राम को अब सेंटर पॉइंट बना लो, इसका साउथ किधर होगा? नीचे होगा। नीचे कौन है? हरि है। हरि को हमने यहाँ पर बना लिया। फिर कहा गया दोस्तों अगर नेहा जो है is to the north of Shyam, Shyam के नॉर्थ में नेहा है, तो अगर श्याम यहां पर है, श्याम का नॉर्थ ऊपर होगा, तो नेहा कहां पर आ जाएगी? नेहा दोस्तों यहां पर आ जाएगी, श्याम के नॉर्थ में नेहा आ गई यहां पर। फिर कहा गया है कि हरि जो है, then Hari is in which direction with respect to Neha. Neha के रिस्पेक्ट में आपको बताना है हरि की डायरेक्शन क्या है। नेहा तो ये रही, अब जब नेहा ये है, हरि ये रहे, तो आपको अब यहाँ पर नेहा के रिस्पेक्ट में हरि की डायरेक्शन बतानी है। तो अगर नेहा ये है तो नेहा का एक साइड इधर होगा, एक साइड इधर होगा, एक उसका बॉटम इधर होगा और एक उसका टॉप इधर होगा। फाइन। अब ये कहाँ पर है? ये वाला बंदा जो है यहाँ पर आ रहा है, तो ये वाला पोर्शन क्या होगा? ये नेहा का वेस्ट होगा, ये नेहा का ईस्ट होगा और ये नेहा का क्या होगा? साउथ होगा। तो अगर मैं इस हरी को कंपेयर करूं तो हरी जो है साउथ और वेस्ट दोनों के बीच में लाई कर रहा है। तो यहाँ से जो, क्योंकि मैं वेस्ट को जितना बढ़ाऊंगा, अब आप वेस्ट को इधर इतना बढ़ा दो और साउथ को इधर इतना बढ़ा दो, आपको पता चल जाएगा इन दोनों के बीच में कौन आ रहा है, हरी आ रहा है। तो डायरेक्शन क्या हो जाएगी? South west. जो हरी की डायरेक्शन है किसके रिस्पेक्ट में? नेहा के रिस्पेक्ट में। कभी भी दोस्तों किसी की डायरेक्शन आपके किसी के भी रिस्पेक्ट में निकालनी हुआ करे तो आप उसको सेंटर पॉइंट मान लिया करो और उसकी तरफ लाइनें खींच दिया करो, इस तरीके से चार लाइनें। ओके, पहली को आप नॉर्थ बिल्कुल सेम आपको रखना है, नॉर्थ ईस्ट साउथ और वेस्ट, इसके करस्पॉन्डेंस में आप चेक कर लिया करो। अगर वो यहाँ कहीं पर लाई करता है तो साउथ वेस्ट हो जाएगा, अगर सीध में आ रहा है, बिल्कुल ईस्ट में आ रहा है, तो हम उसको ईस्ट मान लेंगे। यही बेसिक हमें फंडा कैलकुलेट करके यहाँ पर फॉलो करना है। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। हम आपसे प्रॉमिस यही करना चाहेंगे कि पजल्स के लिए आप जितना अभी आप कह रहे हैं पजल्स हम आपको बहुत अच्छे से करा देंगे। पहले हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, फिर हम आपको मॉडरेट लेवल कराएंगे, फिर एडवांस कराएंगे। तो जो एडवांस वाला सेक्शन है वो आपके मेंस एग्जाम होने से पहले पहले हम जरूर कवर करा देंगे। और कुछ लोगों की डिमांड है क्रिटिकल Reasoning की, क्रिटिकल Reasoning भी यहाँ पर आपको कंप्लीट मिलेगा। अभी टोटल Reasoning का ही हम कॉन्सेप्ट लेके यहाँ पर चल रहे हैं। ओके, तो हम पजल सीटिंग अरेंजमेंट बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। 15 से 20 तारीख के बीच में ये सेशंस हमारे स्टार्ट हो जाएंगे। फाइन, तो इस वीडियो को दोस्तों आप लाइक करें और हमारा फेसबुक का एक ग्रुप है और फेसबुक का पेज भी है, तो आप ग्रुप को और Facebook Page को ज्वाइन करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दे रखा है और डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में। अगर दोस्तों पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपसे यही कहना चाहूंगा, रेड कलर का जो बटन है सब्सक्राइब का, इस पर क्लिक कर दें।
और दोस्तों इस वीडियो को शेयर करें, आप ही हमें सपोर्ट कर सकते हैं, इसलिए हम आपसे कह रहे हैं कि इस वीडियो को सपोर्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि जो लोग कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते उन तक भी ये वीडियो पहुंचे और जो हमारा मेन एम है वो लोगों तक जाए। So thank for watching this video, have a nice day.